फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dott VPN net app kya hai और कैसे यूज करें। Dott VPN net app में आपको अलग-अलग सर्वर मिलेगा, तो चलिए देखते हैं dott VPN net app को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद ये एप्लीकेशन आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, तो अलाउ में आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना होगा। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ओके में अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो सर्वर है वो कनेक्ट हो जाएगा, तो ओके में हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना है और जो सर्वर है वो कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सर्वर है आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर जो टाइम है आप देख सकते हैं 10 मिनट का टाइम मिला हुआ है। इस टाइम को आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर 5 मिनट आप बढ़ा सकते हैं, 30 मिनट बढ़ा सकते हैं। इसमें आप क्लिक करेंगे तो इसमें एक ऐड चलेगा, उस ऐड को आपको देखना है। उसके बाद ये जो टाइम है ये बढ़ जाएगा। अभी हम इसे बैक कर देंगे और यहाँ पर आपको डाउनलोड अपलोड स्पीड भी नज़र आ जाएगा। और ऊपर में जो लॉक का निशान बना हुआ है इसमें अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर से आपको रेटस का ऑप्शन मिलेगा, शेयर का ऑप्शन मिलेगा, प्राइवेसी आप यहाँ पर से देख सकते हैं। और ये जो सर्वर है अगर आप इससे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो ऊपर में जो सर्कल बना हुआ है सर्कल में आपको क्लिक कर देना है और ये कुछ देर में डिस्कनेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.